नमस्कार, मैं हूँ अक्षय चौहान और आज हम जानेंगे मैसूर रियासत की कहानी। भारत में पाँच सबसे बड़ी और प्रमुख रियासतें हुआ करती थी। ये थी हैदराबाद, कश्मीर, ग्वालियर, बड़ौदा और मैसूर। पर इन्हीं पाँचों राज्यों में सबसे अगर महत्वपूर्ण रियासत थी वो थी मैसूर। अब मैं मैसूर को सबसे महत्वपूर्ण रियासत क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि इन सारे भारत के सारे इनफैक्ट 300 रियासतों में मैसूर ये सबसे वेल गवर्न्ड और वेल मैनेज्ड रियासत थी। इनफैक्ट महात्मा गांधी ने मैसूर रियासत को राम राज्य का दर्जा दिया था। मैसूर रियासत की कहानी शुरू होती है विजयनगर साम्राज्य के दौरान। अब ये जो मैसूर और बैंगलोर का जो इलाका है ये डेक्कन प्लेटो पे आता है, जिसे दक्खन हम कहते हैं। और बैंगलोर का एक स्ट्रेटेजिक लोकेशन ये था कि बैंगलोर जो था वो जो हम बोलते हैं जो डेक्कन प्लेटो के एज पे होने के कारण जो उत्तर दक्खन से जो कैरावन्स आते थे, जैसे कि बीजापुर से, पूना से, तो जब उन्हें दक्खन उतरकर जो केरला के जो बंदरगाह है वहाँ पे जाना पड़ता था, तो उनका एक हॉल्ट जो होता था ये बैंगलोर होता था। और इसी वजह से ना सिर्फ बैंगलोर पर बल्कि आसपास के जितने भी जो टाउन्स थे, ट्रेडिंग टाउन्स थे, वो बहुत ही अमीर और समृद्ध बने। दूसरा कारण मैसूर और ये जो पूरे रीजन है उसकी प्रॉस्पेरिटी का, वो है कावेरी नदी। अब कावेरी जो श्रीरंगपट्टनम है, मैसूर है, ये सारा का, कावेरी नदी के पास आता है, तो जिसकी वजह से यहाँ की जो धरती है वो बहुत ही फर्टाइल है। ओरिजिनली इस पूरे क्षेत्र पर जो ईस्टर्न गंगा डिनेस्टी थी और जो काफी राज्यों का यहाँ पे डिनेस्टीज का राज हुआ, जैसे कि जो होयसाला है और चालुक्य है और बहुत डिनेस्टीज ने यहाँ पे राज किया। उनका जो प्रमुख जो कैपिटल उस समय हुआ करता था वो था तलक्कड़, जो मैसूर के पास में ही है और कावेरी नदी के तट पे है। और बाद में अराउंड जो थर्टीन फोर्टीन सेंचुरी है, तब इस पूरे क्षेत्र पर विजयनगर साम्राज्य का राज हुआ। अब जब विजयनगर के जो राजा है वो इस पूरे एरिया पे राज करते थे, तब उनके तो एक्चुअली उनका डायरेक्ट एडमिनिस्ट्रेशन नहीं था। तो जो विजयनगर के राजा थे, वो विजयनगर हम्पी में राज किया करते थे। उनके नीचे वाइसरॉयज या हम बोल सकते हैं नायक जैसे कि तंजोर हो गया, मदुराई हो गया, ऐसे हाई लेवल के वाइसरॉयज बोल सकते हैं, नायक हुआ करते थे। और उसके नीचे जो सिस्टम था, वो था लोकल जो जमींदार और चीफ्टन्स करके। तो मैसूर की राज परिवार की जो कहानी जो शुरू होती है, वो अराउंड 1399 में शुरू होती है, जब यदुराय करके एक आदमी थे, एक वॉरियर थे, जो वुडियार बने। अब मैसूर राज परिवार का जो डिनेस्टी का नाम है, वो वुडियार डिनेस्टी है। वुडियार का अर्थ जो कन्नड़ा लैंग्वेज है it's actually Udayar W is silent तो जो उडियार है कन्नड़ा भाषा में वो लैंडलॉर्ड या चीफ्टन हम बोल सकते हैं, उससे ये नाम आता है। जो शुरुआती काल था जो अराउंड 1400 से लेके 1550s तक जो 250 साल का कार्य था, वो उस समय हम वडियार राज जो परिवार है उसे राज परिवार नहीं बोल सकते, ये लोकल हम जमींदार जैसे हम बोल सकते हैं। और उनका जो ठिकाना था वो था मैसूर। मैसूर का महत्व इस कारण भी था क्योंकि यहाँ पे देवी चामुंडेश्वरी का मंदिर है और मान्यता के अनुसार ये माना जाता है कि जो देवी है उसने महिषासुर राक्षस का इस क्षेत्र पर यह यहीं पे वध किया था और इसी कारण से इस एरिया का नाम महिसूरु, जो महिषासुर के नाम से महिसूरु बना था। जो वडियार राज परिवार है, तो अब कैसे होता है ना कि जैसे आप स्टेटस में बढ़ते जाते हो तो आप मोर एग्जॉल्टेड ओरिजिन्स क्लेम करते हो। तो फिर बाद में ये कहानी बनी कि जो वडियार राज परिवार है वो कृष्ण के वंशज है वंशज है, यदुवंशी है, जो गुजरात से द्वारका के पास से आए थे और मैसूर में शुरू हो गए। अब ये एक डिबेटेबल बात है, बट जो मैसूर राज परिवार का जो ओरिजिन है वो बहुत हम्बल लोकल चीफ्टन्स के तौर पे था। और ये लोग जो थे वो जो विजयनगर साम्राज्य है उन्हें लगान दिया करते थे और अगर विजयनगर की कभी लड़ाई होती थी तो उसमें वो शिरकत किया करते थे। तो उसके बाद अब क्या हो गया कि फॉर एग्जाम्पल 1565 में द बैटल ऑफ तालिकोटा हुआ। अब battle of Talikota was one of the defining events of South Indian history, in fact Indian history. इसमें जो विजयनगर की जो बड़ी फौज थी उसकी बुरी तरीके से हार हो गई और जो डेकनेट्स डेक्कनी सल्तनट्स थी जैसे कि बीजापुर, अहमदनगर और गोलकुंडा, उनकी जीत हुई और एक बड़ी दक्कनी फौज ने विजयनगर को लूट लिया और उसका मतलब it could never recover from its earlier prestige तो जैसे ही विजयनगर साम्राज्य की ताकत कम होने लगी तो उसके अंडर जो जमींदार थे जैसे कि मदुराई के नायक हो गए, जिंजी के नायक हो गए तंजौर के राजा जो थे, नायक राजा थे, वो हो गए। और ये जो लोकल जमींदार थे, जैसे कि मैसूर, इक्केरी, बदनूर, ये जो सारे जो साउथ इंडिया के जो चीफ्टन्स थे, वो धीरे धीरे मतलब उन्होंने डायरेक्टली इंडिपेंडेंस नहीं लिया, पर धीरे धीरे अपना एक इंडिपेंडेंट अवतार ये करना शुरू कर लिया। अब एक इंटरेस्टिंग बात होती है 1578 में, उस समय राजा वडियार मैसूर के शासक थे और एक बहुत फ़ेमस किस्सा तब राजा वडियार के टाइम पे होता है कि 1578 की बात है कि जो एक विजयनगर के जो गवर्नर थे, मैंने आपको बताया तलक्कड़ में जो गवर्नर थे, उनकी पत्नी थी रानी अलमे अम्मा। और जो वडियार थे उनको जो ये जो रानी थी अलमे अम्मा तो उनके पास काफ़ी जेवर थे भगवान के और राजा वडियार को ये चाहिए थे। तो उन्होंने आदमी भेजे अलमे अम्मा का पीछा करने के लिए। अब अलमे अम्मा को ये नहीं पता था कि वो जेवरात के पीछे थे, उनको लगा कि वो उन्हें बंदी बनाकर ये राजा वडियार के हरम में रखना चाहते थे। तो वो शी ट्राई टू एस्केप और जब वो नदी के पास आई और उन, उनको भागने के लिए कहीं जगह नहीं मिली तो ये उन्होंने कावेरी नदी में सुसाइड किया। बट सुसाइड करने से पहले उन्होंने वडियार राज परिवार को श्राप दिया। श्राप ये था कि जो तलक्कड़ है वो पूरी तरह से सैंड ड्यून्स में घिर जाएगा, वहाँ पे बरी हो जाएगा। कावेरी नदी में जहाँ पे वो सुसाइड कर रही हैं, वहाँ पे वर्लपूल्स जो भंवर होते हैं, भवंडर जो नदी में आते हैं, वो बनेंगे और वडियार राज परिवार को कभी औलाद नहीं होगी। अब इन और I mean जब द कहानी आई मीन ये दंत कथा के अनुसार जब राजा वडियार को ये पता चला तो उन्हें बहुत दुख हुआ कि आ, एक ये मिसअंडरस्टैंडिंग हुई थी और वो it was a very unfortunate event. तो उन्होंने एक सोने की मूर्ति अलम अम्मा की बनाकर वो अपने पूजा घर में पूजने पूजने लगे। इनफैक्ट आज भी जो मैसूर राज परिवार है वो अपने जो पूजा घर है उसमें ये अलम अम्मा की मूर्ति रखता है। तो काफ़ी अभी रिसर्चर्स का मानना है कि ये जो मैसूर श्राप की जो कहानी है वो मनगढ़ंत कहानी है और उसमें कोई ऐतिहासिक तथ्य नहीं है। बट ये जो रानी अलम अम्मा और राजा वडियार की जो कहानी है वो मैसूर के इतिहास में और मैसूर रियासत के इतिहास में एक बहुत ही फ़ेमस और पॉपुलर कहानी है।
राजा वडियार के बाद आ, कई राजा आए। उस, उसके बाद यू सी द मैसूर का जो राज्य था वो एक्सपैंड होने लगा। राजा वडियार के शासन के टाइम पे एक इंटरेस्टिंग बात ये भी थी कि बिकॉज़ विजयनगर का साम्राज्य कम हो रहा था तो मैसूर के जो राजा थे उन्हें अपना स्टेटस बढ़ाना था। तो उन्होंने ये जो दसरा प्रथा है मैसूर की, जो बहुत ग्रैंड एलिब्रेट तरीके से जो दसरा सेलिब्रेट करने का ट्रेडिशन ये राजा वडियार ने शुरू किया था। और it was a imitation of what used to be celebrated जो हम्पी के दरबार में जो विजयनगर सम्राट जो सेलिब्रेट करते थे, वो उसका एक इमिटेशन था। और इनफैक्ट वो जो, ये जो दसरा की जो ट्रेडिशन है, ये आज भी चली आ रही है। और आज भी राज परिवार और कर्नाटका स्टेट गवर्नमेंट मैसूर को उसी तरह के, उसी शान शौकत से आज भी वो सेलिब्रेट करते हैं दशहरा को। उसके बाद मैसूर का राज्य बढ़ता गया, जो आसपास के जमींदार थे उनसे राजा वडियार के जो वंशज है उन्होंने काफ़ी एरिया कैप्चर किया। One of the most brilliant kings of Mysore थे चिक्कदेव राजा वडियार, जो 1670s में इस एरिया के राजा बने। वो बहुत ही ताकतवर थे, बहुत ही शक्तिशाली थे। अब ये काल था बादशाह औरंगज़ेब का काल। और चिक्कदेव राय जो है, उन्होंने जो काफ़ी थ्रेट्स थे राज्य को, मराठों का हमले हुए छत्रपति संभाजी महाराज के अंडर, फिर जो बदनूर के जो राजा थे, उन, उनके अटैक्स हुए जो मुगल थे उनके अटैक्स हुए। तो उन्होंने जो मैसूर का राज्य है वो इस समय में काफ़ी संभाला और उसे काफ़ी बढ़ाया और एक ताकतवर राज्य उन्होंने बसाया। नॉट ओनली दिस जो जब मुगल फौज दक्षिण में आई तब चिक्कदेव राय ने मुगल साम्राज्य को ट्रिब्यूट देना मुनासिब समझा बिकॉज़ वो उनसे लड़ाई नहीं करना चाहते थे। और हमें ये पता चलता है इतिहास की किताबों में कि बादशाह औरंगज़ेब ने चिक्कदेव राय को एक स्वॉर्ड एज अ ऑनर और खलीता और मान और जो मरातब होता है वो उन्हें प्रेजेंट किया था। चिक्कदेव राय के बारे में एक और बहुत इंटरेस्टिंग बात यह है कि उन्होंने 1704 में बैंगलोर शहर को जो तंजौर राज परिवार है उनसे तीन लाख रुपए में खरीदा था। अब बैंगलोर की कहानी ये है कि बैंगलोर जो है वो जो छत्रपति शिवाजी महाराज है उनके जो पिता थे शाहजी महाराज, ये उनकी जागीर हुआ करती थी आदिल शाही समय से और एक इंपॉर्टेंट बाज़ार पेठ हुआ करती थी। जब शाहजी महाराज का निधन हुआ तब शिवाजी महाराज और उनके जो छोटे भाई थे तंजौर के छत्रपति एकोजी महाराज, उनमें झगड़ा शुरू हुआ प्रॉपर्टी को लेकर। तब as a part of the compromise जो बैंगलोर है वो तंजौर राज परिवार को और एकोजी महाराज को एज जागीर दिया गया। और फिर जो एकोजी हैं, उन्होंने ये जो बाज़ार पेट है, उसे तीन लाख रुपए में चिक्कदेव राय को बेचना मुनासिब समझा। बट बिफोर ये ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो पाती तो मुगलों ने बैंगलोर को कब्जा कर लिया और फिर मुगलों से चिक्कदेव राय ने बैंगलोर को अपने कब्जे में लिया और 1947 तक बैंगलोर जो है वो मैसूर राज्य का पार्ट हुआ। अब जो चिक्कदेव राय, राजा चिक्कदेव राय के जो वंशज थे वो बहुत ही वीक थे और उसकी वजह से जो मिनिस्टर्स थे वो बहुत पावरफुल होने लगे। वडियार परिवार में आपसी कलह के कारण जो राजा थे वो जल्दी उनका निधन हो जाता था, जो नए राजा बनते थे वो छोटी उम्र के होते थे। तो इस सारा जो केओस था उसका फ़ायदा मिनिस्टर्स ने लिया, जिन्हें दलवॉय कहा जाता था, और वो वो पावर में आए और गद्दी पे आए। और इस केओस का फ़ायदा लेकर 1760s में एक जो आ, उनके एम्प्लॉयमेंट में एक आदमी था हैदर अली नाम का, उसने जो बाकी सबको हटाकर वो सर्वाधिकारी जिसे बोलते हैं या चीफ कंट्रोलर मैसूर राज्य का बन गया। और 1761 में से लेकर 1799 तक ये जो काल था जिसे हम मैसूर सल्तनत का काल कहते हैं, बिकॉज़ उस टाइम पे वडियार राज परिवार है वो ऑलमोस्ट जिसे हाउस अरेस्ट में थे उनके श्रीरंगापट्टम के महल में, और जो पूरा राज्य है वो हैदर अली का और फिर आगे टीपू सुल्तान का राज्य हुआ करता था। हैदर अली जो है उसने मैसूर का राज ऑलमोस्ट ट्रिपल किया, जो आसपास के जितने भी बाकी राज थे उसे कॉन्कर करके उसने मैसूर में मिला लिया। बट हैदर अली की फिर because of his expansionist plans उनके झगड़े होने लगे कर्नाटक नवाब से, हैदराबाद के निजाम से, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से, त्रावणकोर से, मराठों से, तो एक बहुत कॉन्फ्लिक्ट्स होने लगे। और हैदर अली के निधन के बाद उनके बेटे टीपू सुल्तान 1782 में उन्होंने वो गद्दी पर आए। इंटरेस्टिंगली हैदर अली जो थे वो हमेशा सर्वाधिकारी थे। ही वाज द मैनेजर हम बोल सकते हैं, कंट्रोलर बोल सकते हैं, रीजेंट बोल सकते हैं ऑफ द वडियार्स। पर टीपू सुल्तान ने क्या किया, उसने अपने आप को सुल्तान घोषित किया। उसने कहा कि अब ये एक सल्तनत खुदा दाद है, और उसने आई मीन मैसूर का अगर आप देखें तो मैसूर रियासत का काफी एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स हुए यहाँ पे और जो प्रोस्पेरिटी काफी बढ़ी। बट ये भी हम इग्नोर नहीं कर सकते कि एक जो सेक्शन ऑफ हिंदूज था उन पर काफ़ी अत्याचार किए गए, कुर्गी लोगों पर काफ़ी अत्याचार किए गए, मैंगलोर के जो क्रिश्चियंस थे उन पर काफ़ी अत्याचार किए गए। तो अगर हम टीपू सुल्तान का अभी वो एक इनफैक्ट एक सेपरेट कहानी है, पर अगर हम टीपू सुल्तान का कार्य देखें तो हम उसे एक बैलेंस्ड तरीके से देखते हैं कि एक तरफ़ जहाँ पे स्टेट का उद्धार हुआ, बट लोगों पर भी काफ़ी अत्याचार हुए। जब जो आखिरी एंग्लो मैसूर वॉर था, उसमें टीपू सुल्तान का निधन हो गया, तब टीपू सुल्तान का जो परिवार है, जो हम बोल सकते हैं the second Mysore royal family, उन्हें पहले वेल्लोर और फिर वेल्लोर से कलकत्ता भेजा गया और वहाँ पे उन्हें जमीनें दी गई, प्रॉपर्टी दी गई एंड ऑल। और ये जो वडियार राज परिवार है उसे मैसूर की गद्दी पे वापस बिठाया गया। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि अगर अंग्रेज़ों ने मैसूर का इतना अमीर और बड़ा राज्य कॉन्कर किया था तो उन्होंने वडियार परिवार को वापस क्यों दिया? सच बात तो यह है कि जब ये जो आखिरी एंग्लो मैसूर वॉर हुआ, तब उसमें तीन पार्टनर्स थे, एक एक थे द ब्रिटिश, दूसरे थे द मराठास और तीसरे थे द निज़ाम। और एक अग्रीमेंट उनमें हुआ था कि जो भी हम लैंड्स टीपू सुल्तान से कैप्चर करेंगे वो हम तीन इक्वल हिस्सों में बांट देंगे, इक्वली शेयर कर लेंगे। तो अंग्रेज़ों का ये प्लान था कि वो नहीं चाहते थे कि मराठों का और जो निज़ाम है उसे बहुत बड़ा हिस्सा मिले। तो उनका एक बहुत ही सिंपल सोल्यूशन था कि हम अपना हिस्सा ले लेंगे, निज़ाम और मराठों को अपना छोटा छोटा हिस्सा दे देंगे और मैसूर को वडेयार राज परिवार को वापस लौटाया जाएगा, but it will be under the under the suzerainty of the British East India Company. मतलब मैसूर राज्य है वो स्वतंत्र राज्य नहीं है, बट एक प्रिंसली स्टेट है अंडर द ब्रिटिश. तो इस अग्रीमेंट के तहत 1799 में मैसूर को दिया गया। ये कृष्णराज वडियार द थर्ड का कार्यकाल था। उसके बाद अंग्रेज़ों का मन बदला। 1831 में उन्होंने मैसूर को अपने कब्जे में ले लिया। अब ये काल वो था जब काफ़ी रियासतें, अवध हो गया, नागपुर हो गया, सातारा हो गया, सिंध हो गया, ये ब्रिटिश जब्त कर रहे थे। और अंग्रेज़ों का ऑलमोस्ट एक इंटेंशन ये था कि वो मैसूर भी लैप्स करते on the pretext of maladministration. जैसे अवध को उन्होंने निगल लिया था, वैसे वो मैसूर को भी निगलना चाहते थे। 1831 में कब्जा लेने के बाद सर मार्क कबन ये गवर्नर बने। उन्होंने अच्छा एक कार्यकाल यहाँ पे निभाया। और आई मीन इनफैक्ट ये बहुत सरप्राइजिंग बात है कि अंग्रेज़ों ने 1880s में मैसूर का राज्य है वो वापस जो राज परिवार है उसे वापस कर लिया। बिकॉज़ जनरली अगर, अगर अंग्रेज़ कोई रियासत ले लेते थे तो कभी वापस नहीं करते थे। बट क्या हो गया था कि जो 1857 का रिवोल्ट हुआ था तब काफ़ी रियासतों ने अंग्रेज़ों की मदद की थी। तब अंग्रेज़ों को ये रियलाइज़ हुआ कि अगर हम रियासत जब्त नहीं करेंगे और उन्हें एक लॉयल राजा मतलब लॉयल टू द ब्रिटिश राजा के अंडर रखेंगे तो हमें ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो इस कारणवश प्रिवी काउंसिल जो लंदन की है, उसने 1881 में ये रियासत वापस वडियार परिवार को दे दी। तो वडियार परिवार का नसीब बहुत अच्छा था कि पहले टीपू सुल्तान से और फिर अब अंग्रेज़ों से उन्हें ये रियासत वापस मिल गई थी। जो चामराजेंद्र वडियार जो थे दसवें चामराजेंद्र उन्हें कहा जाता है, जो मैसूर की गद्दी पर बैठे उनका कार्यकाल बहुत ही अच्छा था और उनके कार्यकाल में ही मैसूर को the most well administered state in India की शुरुआत हुई। जब जो वडियार परिवार है, उनको अंग्रेज़ों से ये रियासत वापस मिली तो उन्होंने एक बहुत इंटरेस्टिंग सिस्टम डिवाइस किया। जो प्रोफेशनल एडमिनिस्ट्रेशन है, वो बैंगलोर में बैठता था और एक एवरीथिंग वाज वेरी प्रोफेशनलाइज्ड जो बैंगलोर से सारा कार्यभार चलता था और जो राजा है वो मैसूर में थे और जो प्रिंसली कोर्ट वहाँ से चलता था। तो जो सेरेमोनियल कोर्ट है मैसूर का, वो मैसूर में और जो एडमिनिस्ट्रेटिव मॉडर्न एडमिनिस्ट्रेटिव कोर्ट है वो बैंगलोर में ऐसे ये ड्यूअल सिस्टम चलने लगा। और इसकी वजह से क्या हो गया कि एक प्रोफेशनल एडमिनिस्ट्रेशन हम बोल सकते हैं कि competent diwans competent prime minister competent officers ये आ, सब पूरा देखरेख करने लगे। और इसकी वजह से मैसूर को बहुत फ़ायदा हुआ। चामराजेंद्र के समय में some of the most iconic buildings Bangalore की भी बनाई गई जैसे कि लालबाग गार्डन में जो ग्लास हाउस है बैंगलोर पैलेस जो कासल की तरह है वो बनाया गया। ओरिएंट मैसूर का, का ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट जहाँ पे संस्कृत मैन्युस्क्रिप्ट्स है वो बनाए गए महाराजा कॉलेज बनाया गया। तो एक नींव मॉडर्न मैसूर की ये महाराजा चामराजेंद्र ने रखी। उनके निधन के बाद उनके बेटे कृष्णराजा वडियार जो चौथे थे वो गद्दी पर बैठे। कृष्णराजा वडियार के कार्यकाल को ही महात्मा गांधी ने राम राज्य का दर्जा दिया। महाराजा कृष्ण राजेंद्र के समय में एक इंटरेस्टिंग बात ये हुई कि उनकी जो बहन थी राजकुमारी जयलक्ष्मी उनके शादी में जब आतिशबाजी हो रही थी तो वो आतिशबाजी के एक चिंगारी से जो महल है, उस समय लकड़ी का हुआ करता था, उसमें आग लग गई और एक जो मैसूर पैलेस का एक बड़ा हिस्सा जल के खाक हो गया। तब जो सर हेनरी अर्विन है और जो बाकी आर्किटेक्ट्स है, उनके अंडर आज का जो मैसूर पैलेस है, जो आई थिंक भारत के सबसे स्पेक्टेकुलर पैलेसेस में से एक है, ये बनाया गया। उनके समय में जो फ़ेमस ललित महल है जहाँ पे काफ़ी फ़िल्मों की शूटिंग्स हो चुकी है। हमें इनफैक्ट एटीज और नाइन्टीज में कितनी सारी फ़िल्में वहीं पे शूट होती थी और वो मैसूर की एक पहचान है ललित महल पैलेस, वो बनाया गया। सबसे इंपॉर्टेंट जो कृष्णराज सागर डैम है वो बना, जिसकी वजह से पूरे मैसूर में इरिगेशन हुआ। इनफैक्ट बिजली एक भारत में one of the earliest princely states जो थी जि, जिनके पास अपनी इलेक्ट्रिसिटी थी ये उनके टाइम पे हुआ था। uh, महाराजा कृष्ण राजा वडियार ने जे आर जो जमशेदजी टाटा है uh, उन्हें पैसा दिया और जमीनें दी to establish the Indian Institute of Science. आज अगर हम देखें बैंगलोर इनोवेशन का हब है पर इसकी नींव जो रखी गई थी ये महाराजा कृष्णराज वडियार के टाइम पे ही रखी गई थी उन, उन्हीं के दूरदृष्टि के कारण। उस समय क्या होता था कि ये जो साहूकार हैं ये जो फार्मर्स हैं उन्हें काफ़ी लूटते थे और बहुत ही बड़े भाव में ब्याज लेते थे। तो उसे रोकने के लिए महाराजा ने स्टेट बैंक ऑफ़ मैसूर की स्थापना की। अब हमें ये चीज़ ध्यान में रखनी चाहिए कि ये सब महाराजा ने खुद नहीं किया। But he had the ability to identify the best people. Maharaja Krishna Rajendra Wadiyar के टाइम पे दो बहुत फ़ेमस दीवान हुए। वन थे सर एम एम विश्वेश्वराया और दूसरे थे सर मिर्ज़ा इस्माइल। और ये जो 1916 से 1940 41 तक का कार्यकाल था इन दो दीवानों का दीवान मतलब प्राइम मिनिस्टर। तो उनके टाइम पे ही ये रिफॉर्म्स और फैक्ट्रीज और इरिगेशन, एविएशन, आई मीन ऐसा कोई क्षेत्र नहीं था जहाँ पे यहाँ पे विकास नहीं हुआ होगा। इनफैक्ट जो मैसूर आयरन वर्क्स है, जो भद्रावती स्टील वर्क्स है, तो स्टील फैक्ट्री का निर्माण हुआ और मैसूर यूनिवर्सिटी की स्थापना हुई। आज मैसूर सैंडल सोप इतना फ़ेमस है, but Mysore sandal soap because ये जो महाराजा का जो एडमिनिस्ट्रेशन है उन्हें लगा कि जो मैसूर का जो चंदन है ये दुनिया भर में एक्स, एक्स, इसके जो प्रोडक्ट्स है वो एक्सपोर्ट किए जा सकते हैं और उसकी वजह से उन्होंने मैसूर सैंडल ये जो सैंडलवुड फैक्ट्री है जो चंदन का तेल और चंदन का जो साबुन है वो बनाते हैं, तो उसकी स्थापना की। इनफैक्ट मैसूर की इकोनॉमी इतनी डेवलप्ड थी उस टाइम पे कि लंदन और न्यूयॉर्क में मैसूर के ऑफिसेज हुआ एक्सपोर्ट ऑफिसेज हुआ करते थे कि मैसूर का जो के जो प्रोडक्ट्स हैं वो इंटरनेशनल मार्केट में बेचे जा सके। तो इस तरीके से इतना एक रिफाइंड सिस्टम था। दूसरी बात इंटरेस्टिंग बात यह है कि मैसूर में ऑलमोस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की और एक डेमोक्रेटिक सिस्टम आ चुका था। बाई कैमरल लेजिस्लेचर था, जिसमें लोअर हाउस अपर हाउस उसके ऊपर दीवान और फिर महाराजा। ऐसा एक सिस्टम किया जा सकता था और बाद में फिर मैसूर का खुद का एक एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली भी बनी अपने कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए। तो ये मैसूर मतलब it was an absolute golden age of आज जो भी हम मैसूर की बात करते हैं, जो बिल्डिंग्स की बात करते हैं, जो डेवलपमेंट की बात करते हैं, ये सारा महाराजा कृष्णराजा वडियार के टाइम पे हुआ था। उनके निधन के बाद उनके जो नेफ्यू थे नाइनटीन फोर्टी में महाराजा जय चामराजा वडियार ये गद्दी पर आए। महाराजा जय चामराजा वडियार वाज अ स्कॉलर महाराजा। उन्हें म्यूज़िक में बहुत इंटरेस्ट था। इनफैक्ट निकोलाई मेटनर करके एक बहुत फ़ेमस कंपोजर यूरोपियन कंपोजर थे। उन्हें उन, उनको प्रोत्साहन और फाइनेंस महाराजा मैसूर ने किया, जो फिलहार्मोनिक ऑर्केस्ट्रा है यूरोपियन क्लासिकल म्यूज़िक उसे काफ़ी महाराजा ने पेट्रनाइज दिया। कर्नाटक म्यूज़िक में उन्होंने काफ़ी पेट्रनाइज दिया। इनफैक्ट ऑलमोस्ट महाराजा मैसूर के 200 कर्नाटक राग डिफरेंट रागों में कॉम्पोजिशंस थे, जो आज अभी अभी रिवाइव किए जा रहे हैं। और उन्होंने काफ़ी किताबें लिखी संस्कृत में ट्रांसलेशंस किए। So he was a great scholar Maharaja. ये वो समय था, अब 1940s की बात कर रहे हैं, जब भारत में आज़ादी की लहर दौड़ रही थी और क्विट इंडिया मूवमेंट चल रहा था अंग्रेज़ों के खिलाफ महात्मा गांधी और जवाहरलाल नेहरू और काफ़ी ये जो ग्रेट इंडियन लीडर्स थे। बट इंटरेस्टिंगली इन सा, सारे जो लीडर्स थे उनके महाराजा मैसूर के साथ बहुत अच्छे संबंध थे बिकॉज़ उस समय गांधी और बाकी जो सरदार पटेल और बाकी लीडर्स है उनका ये मानना था कि मैसूर तो राम राज्य है। I mean it is the most ideal form of Indian governance और एक अंग्रेज़ ये कहते थे कि uh, लोग इंडियन लोग अपना एडमिनिस्ट्रेशन खुद नहीं देख सकते। बट मैसूर एक एग्ज़ाम्पल था कि अगर भारत को आज़ादी मिले तो भारतीय लोग किस तरह से अच्छी तरीके से अपना राज्य चला सकते हैं। और फिर आ, 1947 में मैसूर महाराजा ने मैसूर को भारत में आ, अपना राज्य विलीन किया। वो मैसूर के गवर्नर बने राज प्रमुख जिसे कहा जाता था। और फिर बाद में महाराजा जय चामराज वडियार का निधन नाइनटीन सेवेंटीज में हो गया। उसके बाद उनके जो बेटे थे महाराजा श्रीकांत दत्त वडियार, वो राजा बने। और मैसूर का राज परिवार आज भी मैसूर में है और उन्हें काफ़ी एक हाई स्टेटस यहाँ पे माना जाता है। मैसूर का जो राजमहल है वो भारत के सबसे बड़े अट्रैक्शंस में से एक है। दुनिया भर से लाखों लोग राज परिवार का वैभव देखने के लिए मैसूर पैलेस में आते हैं। और मैसूर की जो दसरा की ट्रेडिशन है, जो राजा वडियार ने उस समय शुरू की थी, वो आज भी जारी है। वो हमारे भारत की ग्रेट लिविंग कल्चरल ट्रेडिशंस में से एक है। और मैसूर का जो इतिहास है वो आगे चल रहा है और जैसे वैभवशाली जो पास था उसका तो उसका फ्यूचर भी अभी वैभवशाली ही लगता है। तो ये थी कहानी मैसूर रियासत की।